नमस्कार आप देख रहें वीके न्यूज मैं हूँ दिवाकर विक्रम सिंग जिस बात का और जिस घड़ी का इंतजार था वो घड़ी पूरी दुनिया के लिए आ गई और इंतजार भी खत्म हुआ जब जो वाइडन इस्राइल की राजधानी तेल अभी पहुँचे तेल अभी में उनका स्वागत खुद प्रधान मंत्री बेंजमिन नेतन्याहू और उनके कैबनेट के प्रमुख सहयोगियों ने किया जैसे ही वाइडन पहुचे जो आप तस्वीरों में और इस वीडियो के माध्यम से देख सकते हैं इन दोनों पक्षों की जो बाडि लेंग्वेज की स्थिती है वो पूरी तरीके से सॉलिडरिटी है सॉलिडरिटी इसराइल के साथ और इसी बात का इंतजार पूरी दुनिया कर रही थी कि वाइडन पहुचते ही कुछ ऐसी कोशिश करेंगे जिसमें युद्ध खत्प होने की संभावनाएं तलासी जाएंगी और ये प्रियोग होगा कि किस तरीके से इसराइल को मना लिया जाए लेकिन ये क्या वाइडन जैसे ही तेल अभी पहुचे उन्होंने ये बयान दे दिया कि मैं आया ही हुई आया ही इसलिए हूँ क्योंकि मैं इसराइल का साथ देना चाहता हूँ ये बहुत बड़ा बयान जो वाइडन का है और इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि हमास फिलस्तीनियों का प्रत्मिधित तो नहीं करता इसका मतलब अमेरिका ने आधिकारिक तोर पर जो पहले वो मान रहा था उस पर जो वाइडन की टिपड़ी के बाद मोहर लग गई कि हमास एक आतंकी संगठन है और जब जो वाइडन ने ये कहा तो इसराइल के प्रधान मंतरी बेंजमिन नेतन्याहू ने कहा कि हमास ने इसराइलियों का कत्ल किया है बिना उन्हें खत्म किये हम चैन से बैठेंगे नहीं हम आराम नहीं लेंगे मतलब साफ हो गया है पूरी दुनिया की नजर अगर वाइडन के तेल अभी पहुँचने और इसके बाद शांत की कोशिशों की सुरुवात से लगाई जा रही थी तो अब वो निगाहे वहां से हटती हुई नजर आनी चाहिए क्योंकि जो वाइडन ने सीधा संकेत दे दिया है कि वो इसराइल के साथ है और इसराइल के अस्तित्त के प्रती अमेरिका पुरी तरीके से चिंतित है और यही नहीं वाइडन ने ये कहा कि ये घड़ी और ये चड़ अमेरिका के लिए मुश्किलों भरा है वाइडन की इस बात से अब आप समझ सकते हैं कि उन्हों ने इस युद्ध को अमेरिका के लिए भी खतरनाक बताया क्योंकि वाइडन ने जो कहा उसके माइने है इरान सहित तमाम वो इस्लामिक देश अब अमेरिका के चा एक तरीके से खोल चुके हैं और लेबनान सहित अमेरिका के कई दूतावासों पर हमले की खबर है अमेरिका ने ये भी कहा है कि इसराइल अपने अस्तित को बचाएगा और अमेरिका उसका सबसे बड़ा एलाई सबसे बड़ा सहयोगी है और इसकी जो दरकार है उसके ल इसराइल जो कुछ भी करेगा और सैन्य कारवाई भी उसमें शामिल है उसमें अमेरिका कोई रोक नहीं लगाएगा इसके मायने साफ हैं साथ ही साथ उन्होंने फिलिस्तीन के प्रति भी हमदर्दी जताई लेकिन ये कहा कि हमास फिलिस्तीन का प्रतिद्य तो नहीं करता इ और हमास ने ही इसराइलियों का कत्त किया है ये वाइडन ने भी स्वाइकार किया साथ ही ये भी कहा कि वो तेल अभीब आये ही इसलिए हैं क्योंकि वो दिखाना चाहते हैं कि वो इसराइल के साथ हैं इसके माइने अब आप समझ लीजिए पूरी दुनिया दो धड़े में ब मिस्र और वो तमाम देश हैं इसमें अब इराग भी शामिल हो गया है साथी साथ सौधी अरब और कतर जैसे भी देश सामिल हो गये हैं लेकिन अमेरिका ये कह रहा है कि कोई भी इसराइल के वजूत को खत्म करने की बात करता है तो अमेरिका उसके खिलाब खड़ा हो जाएग क्योंकि अमेरिका इसराइल के वजूत के प्रति बेहत सतर और पूरी तरीके से गंभीर है इससे इसराइल के प्रधान मंत्री बेंजमिन नितनियाहू को एक बड़ा भूस्टप मिला है और उन्होंने कहा है कि वो तक तक दम नहीं लेंगे जब तक हमास का खात्मा नहीं कर देती तो यह युद्ध अब लंबा खिचने वाला है जैसा कि वीके न्यूस पर पहले ही बता दिया गया था कि जो लोग इस बात का इंतजार कर रहे हैं कि जो वाइडेन जैसे ही तेल अभी पहुंचेंगे कुछ ऐसी भूमिकाएं बनाई जाएंगी जिसमें इसराइल पर संख्या में एलीट फोर्स पूरी तरीके से तयार है क्योंकि लेबनन, सेरिया, जॉर्डन और मिस्र जिस तरीके से उबाल खा रहे हैं और इरान सीधे सीधे हमले की धंकी दे रहा है जैसा कि आप एक वीडियो के जरीए भी देख सकते हैं कि इरान के एक संसत की बैठक में क इस तरीके से इस्रायल को खत्म करने के नारे लगाय जा रहे हैं, पिलिस्तीन के जिंदा बाद के नारे लगाय जा रहे हैं, एरान इस समय उछल को बहुत रहा है लेकिन अमेरिका ने ये संदेश और संके दे दिया है कि अगर कोई दुसाहस की कोशिश हुई इरान जैसे देश की तरफ से तो फिर अमेरिका चुप नहीं बैठेगा वो भी तब अमेरिका की तरफ से ये बयान आ रहा है जब लेवनां जेसे देश में अमेरिका के दूतावास को जलाने की कोशिश की गई है और तमाम मुस्मिन देशों में जो अमेरिका के दूतावास हैं उनको टार्गेट करने की कोशिश की जा रही है पूरी तरीके से इस्लामिक देशों के कटर पंतियों ने अमेरिका के खिलाब भी मोर्चा खोल दिया है ऐसे में जो बाइडन का ये बयान ये मुश्किलों भरा छड़ अमेरिका के लिए भी बहुत खतरनाक है बहुत मुश्किल के इस्तिती में अमेरिका भी पा रहा है लेकिन इसराइल के प्रती वो पूरी तरीके से गंभीर है क्योंकि इसराइल उसका दोस्त है और उसकी रक्षा के लिए अमेरिका पूरी तरीके से तक पर रहेगा हमास और हिजबुल्ला जैसे संगठन पुरी दुनिया और मानोता के लिए एक बड़ा खत्रा है अमेरिका ने ये भी संदेश दे दिया है इसलिए अगर गाजा पट्टी में हमास के खिलाब कारवाई आगे बढ़ेगी तो उसमें इसरायल पर अमेरिका कोई रोक नहीं लगाएगा लेकिन जो वाइडन ने इस मौके पर ये भी कहना उचित नहीं समझा कि हमास के खिलाब जो कारवाई हो रही है उससे गाजा पट्टी में निरपराज और बच्चे भी मारे जा रहे हैं उसके लिए क्या करना इस पर वो कोई बात नहीं रखे हाँ उन्होंने इतना जरूर कहा कि हमास फिलस्टीनियों का प्रतिजित नहीं करता इसलिए हमास के प्रती किसी भी तरह के हमदर्दी की कोई जरूरत नहीं है बड़ी बात कही है जो वाइडन ने तेलभी पहुशने के बाद उन्होंने जो कुछ भी बयान में कहा है और इसके बाद जिस तरीके से इसराइल बुस्रप हुआ है लगता तो यही है कि आने वाले समय में अब इसराइल और सघन कारवाई करेगा और हो सकता है कि इसके बाद कभी भी तीन लाग से अधिक एलीट फॉज जो इसराइल की तयार खड़ी है हमास को खत्म करने के लिए गाजा पट्री में एंट्री के लिए वो अब एंट्री कर सकती है और अगर ऐसा होगा तो वहां मानवी तरास्ती और ज़्यादा भयंकर और संकट्रे दोर में हो सकती है इस तरास्ती से बचाने के लिए प्रदानमंत्री नरेंद मोदी ने भी एक ट्वीट किया है कि किस तरीके से गाजा पट्री पर जो हमला हुआ है और एक हास्पिटल में हमले में 500 से अधिक बच्चे बुढ़े नौजवान जो निरपराद थे जिनका कोई अपराद नहीं था वो मारे गए इसके लिए जिम्मेदार लोगों की जिम्मेदारी और जवाब देही तै होनी चाहिए मतलब साफ है क्योंकि अब इस्राइल ने कई प्रमारों से ये साबित कर दिया है ये मिसाइल अटैक गाजा पट्टी पर हमास और उसके सहयोगी उगरवादी संगत्नों ने ही किया था और गलती से ये मिस फायर हुआ और उसका खामियाजा भोले भाले गाजा पट्टी के फिलिस्तिनी निवासियों को भुगतना पड़ा है ये अब खबरें जिस तरीके से प्रोपोगेट की गई थी और इसराइल को इसके लिए जिम्मेदार ठाराय जा रहा था अब उसकी भी पोल पट्टी खुलने लगी है इसलिए प्रहाल मंत्री निरिन मोदी ने ट्विट भी किया है और जिम्मेदार लोगों की जबाब देहिते करने की बात कही है बहराल अब युद्ध एक नए दोर में प्रवेश करने जा रहा है क्योंकि जो वाइडन ने इसराइल का साथ देने का ऐलान कर दिया है और उन्होंने साफ तोर पर कहा कि वो इसराइल आए ही इसलिए है क्योंकि वो दिखाना चाहते हैं को इसराइल के सबसे बड़े दोस्त है इस ख़बर पर आपकी क्या रहा है अपनी प्रत्रिया दीजिए देखते रही है वीके नूज दीजे इजाज़त नमस्का